आज हम लोग क्लास फॉर में पढ़ेंगे जीखें, चैप्टर फॉर, फ्लाइटलेस बर्ड, ऐसे पक्षी जो उड़ नहीं सकते हैं, फ्लाइटलेस होते हैं, As you know, birds can fly, आप लोग जानते होंगे, बर्ड फ्लाइट करते हैं, but some of them cannot identify the flightless bird with the help of the clue given below, कुछ ऐसे पक्षी होते हैं, जो उड़ते नहीं, तो आज उनके बारे में जानेंगे, उनका नाम देखेंगे कौन-कौन से वो पक्षी है, Rhea is a from South America, Rhea जो है, वो South America का बर्ड है, it has three toes on each foot, उसके एक पैन में तीन उंग्डिया होती है, इधर swan or runs, जो कि उसके दौरने और चलने में मदद करती है, it uses its wings to sew off and to balance itself, उसके जो पंग है, उसका sew off करते हैं और उसका चलने में मदद करते हैं, उसका balance बनाया रखके हैं, next है ostrich, ostrich is the biggest living bird, ostrich एक बहुत बड़ा पक्षी है, growing up to a height of 2.75 meter and weight about 150 kg, उसका height है 2.75 meter और उसका weight है 150 kg, इमू, इमू comes second after ostrich, ostrich के बाद इमू का नाम आता है, दूसरे स्थाम पे इमू है, it grows up to 1.7 meter and weight around 45 kg, it is a good swimmer, इसका जो लंबाई होता है, वो बढ़कर के 1.7 meter तक हो जाता है, और इसका weight 45 kg होता है, यह एक बहुत अच्छा एराकर होता है, यह तर्मे में बहुत ही बढ़िया होता है, 4. Kiwi, Kiwi of a New Zealand is the smallest of all flightless bird, Kiwi New Zealand की पक्छी है, और वो बहुत ही छोटी पक्छी है, फ्लाइटलेस है, वो भी उड़ नहीं सकती, और वो बहुत छोटी होती है, it is a big as a hand, वो एक बड़ी मुर्गी की तरह दिखती है, Kaka Pua is the largest flightless northernal parrot bird, it is a yellow green in color and has a pillow, all-like face, Kaka Pua जो है वो राग में बिज़न करता है और वो yellow और green color के पैरोग की तरह होता है, उसका face जो है, all-like face, उल्लू की तरह उसका face दिखता है, Kraskoa has a crystal that is used, used like a crash helmet by charging through the undergrowth, Kraskoa के सर पे एक hamlet की तरह बना होता है, जो उसका help करते रहता है, इंप्रोरी पेंग्विन is a among the few large creatures that can survive in the bitter Antarctic winter, it breeds on the ice cap, इंप्रोरी पेंग्विन जो है, वो बहुत ठंड में पहाड़ों पे रहती है, सबसे बर्व का जो उप्री हिसा होता है, जिसको हम लोग eye step करते हैं, वहाँ पे इसको हम लोग देख सकते हैं, ठीक है, आप लोग इसको याद किजीएगा, और देखिएगा समझीएगा, थैंक्यू,